जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो चैप्टर लेके आए वो है गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध यानी बौद्ध धर्म का दूसरा पार्ट। पहला पार्ट आपने देख लिया है, कितने महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी हैं, क्योंकि ये एग्जाम में हमेशा पूछता रहता है। आइए बात करते हैं पहले प्रश्न की। पाँच ब्राह्मणों को बुद्ध ने अपना शिष्य कहाँ बनाया था? तो दोस्तों, जो पाँच ब्राह्मण थे उनका नाम क्या था? कौंडिन्य, वप्पा, सागी, भादी नामा, भादी महानामा। उन लोगों को कहाँ पर अपना शिष्य बनाया था? उरुवेला में, ठीक है ना। अगर ये पूछा जाएगा तो गौतम बुद्ध ने सबसे पहले अपने पाँच शिष्यों को कहाँ पर सबसे पहले उपदेश दिया था, तो वो जगह होगी सारनाथ यानी बनारस में। दूसरा प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ, कब, किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी राजगिरी में, सप्तपर्णी गुफा में, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, महाकश्यप की अध्यक्षता में। और उस समय शासक कौन थे यहाँ दिया नहीं है, लेकिन समझ जाइएगा, इसके शासक जो थे वो थे अजात शत्रु। तीसरे प्र-, तीसरा प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ? अजात शत्रु। किसके शासक थे ये? हर्यक वंश के। हर्यक वंश के सबसे शक्ति-, शक्तिशाली राजा थे ये। और इसी हर्यक वंश को पितृहंता वंश कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये अपने अपने सब लोगों ने अपने पिता की हत्या करके ही गद्दी को संभाला था। चौथा प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? दोस्तों याद रखिएगा, उद्देश्य भी पूछता है। आजकल ये सब प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं NTPC ग्रुप डी LEKHPAL में। तो बुद्ध के उपदेशों को दो, दो पिटक, विनय पिटक और सूत्र पिटक में संकलित करना, यानी गौतम बुद्ध के जो उपदेश थे उसको दो किताबों में बांटना। कौन कौन से थे? सूत्र पिटक और विनय पिटक। अब बात करते हैं पांचवें प्रश्न की। बुद्ध का परिनिर्वाण स्थल कुशीनगर किस महाजनपद के अंतर्गत आता है, आता था, यानी कहाँ पर? मल्ल गणराज्य में आता था। छठा प्रश्न है, बुद्ध की प्रथम मूर्ति कहाँ बनी हुई थी? मथुरा में। सातवां है, बुद्ध के दूसरे गुरु का क्या नाम था? रुद्रक। और पहले गुरु का नाम क्या था? अच्छा, अलार कलाम। बात करते हैं आठवें प्रश्न की, बुद्ध के पांच शिष्यों का नाम क्या थे? कौंडिन्य, वप्पा, भादी, असागी और महानामा। दोस्तों ये वही पांच ब्राह्मण हैं, यानी ये वही पांच ब्राह्मण शिष्य हैं जिनको गौतम बुद्ध ने सारनाथ यानी बनारस में इनको सबसे पहले दीक्षित किया था। नौवां प्रश्न है, बुद्ध के प्रथम उपदेश देने की घटना को क्या कहा जाता है? तो उस घटना को कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। दसवां प्रश्न है, बुद्ध के प्रथम दो अनुयायी कौन थे? कालिक और तपासु थे। ग्यारहवां है, बुद्ध के बेटे का क्या नाम था? राहुल। बारह है, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो प्रथम अपना उपदेश दिया था सारनाथ में, जो पांच ब्राह्मण थे, कौंडिन्य, वप्पा, सागी, भादीनामा, उन लोगों को दीक्षित किया था। तेरहवां प्रश्न देखते हैं, बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिया था? दोस्तों उनतीस वर्ष की आयु में ही गौतम बुद्ध ने यानी सिद्धार्थ ने गृह को त्याग दिया था। और यानी छह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद उनको निरंजना नदी यानी पुनपुन नदी के किनारे उनको क्या हुआ, ज्ञान की प्राप्ति हुई, तब जाके यह तथागत यानी बुद्ध कहलाए। चौदहवां प्रश्न है, बुद्ध में पत्थर का काम, बुद्ध काल में पत्थर का काम करने वाले को क्या कहलाते थे, यानी क्या कहा जाता था? कोहक कहा जाता था। पंद्रह है, बुद्ध काल में वाराणसी क्यों प्रसिद्ध था? हाथी दांत के लिए, यानी जो वाराणसी था इसको ऋषि पत्तनम के नाम से भी जाना जाता था, ये किस लिए प्रसिद्ध था? हाथी दांत के लिए।
सोलह है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन से हैं? त्रिरत्न बुद्ध, धम्म और संघ, ये गौतम बुद्ध के मूल रत्न यानी त्रिरत्न हैं। सत्रहवां प्रश्न है, बौद्ध धर्म को अपनाने वाली प्रथम महिला कौन थी? बुद्ध की माँ यानी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी। दोस्तों ये इनकी मौसी भी थी और गौतम बुद्ध को जो पालने वाली थी वो गौतम बुद्ध की मौसी थी प्रजापति गौतमी, और इन्होंने ही इनको आ, आ, सबसे पहली महिला यानी कि जो इनको अपनाने वाली थी गौतम बुद्ध को। अठारहवां प्रश्न है, बौद्ध साहित्य में प्रयुक्त संथागार शब्द का तात्पर्य क्या है? संथागार का मतलब क्या होता है? राज्य संचालन के लिए गठित परिषद। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत से बाहर बौद्ध धर्म को फैलाने वाले सम्राट कौन थे? सम्राट अशोक थे। बीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी वन किस महाजनपद के अंतर्गत आती थी? तो लुम्बिनी वन जो है वो किस महाजनपद के अंतर्गत आती थी? कौशल महाजनपद के अंतर्गत। इक्कीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध की माता का नाम क्या था? माया देवी था। पिता का नाम शुद्धोदन। महात्मा बुद्ध की सौतेली माता का नाम प्रजापति गौतमी। इन्होंने ही इनका पालन पोषण किया था और सबसे पहले बौद्ध धर्म को अपनाने वाली पहली शासक मतलब पहले कौन थी? ये गौतमी प्रजापति थी। ये इनकी सौतेली माँ भी थी और इनकी मौसी भी थी। महात्मा बुद्ध की गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है? महाभिनिष्क्रमण। चौबीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। पच्चीसवां है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिया गया अंतिम उपदेश क्या था? जो सबसे अंत में उपदेश दिया गया था वो था, सभी वस्तुएँ क्षरणशील होती है। क्षरण का मतलब होता है मृतशील, जो मरने के कगार पर होती हैं। अतः मनुष्य को अपना पथ प्रदर्शक स्वयं होना चाहिए, यानी मनुष्य को अपना रास्ता खुद निकालना चाहिए। सोलहवां प्रश्न है, अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था मोगलीपुत्र तिस्स ने किया था। सत्ताईसवां प्रश्न है, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने किया था? मखली गोशाल ने किया था। अट्ठाईसवां प्रश्न है, किसे लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है? तो गौतम बुद्ध यानी महात्मा बुद्ध को ही लाइट ऑफ एशिया यानी एशिया का प्रकाश पुंज के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उनके द्वारा दिए गए उपदेशों को लगभग सभी एशिया में फैलाने का कार्य किया गया था और सबसे तीव्र गति से वो फैला भी था, कम समय में और तीव्र गति से। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। दोस्तों ये प्रश्न कई बार देता है लेकिन घुमा के देता है, पाँच सौ तिरसठ ईस्वी ईसा पूर्व कई तरीके से देता है तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? तो नेपाल के कपिलवस्तु यानी लुम्बिनी में एक जगह पड़ता है कपिलवस्तु, वहाँ पर हुई थी। इकतीसवां प्रश्न है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस रात्रि को हुई थी? रात की बात करेंगे तो वैशाख पूर्णिमा की रात्रि को हुई थी और 35 वर्ष की आयु में, और तभी से जाकर वो सिद्धार्थ से गौतम बने या तथागत कहलाएँ। और तथागत के एक अन्य नाम मिलता है कैवल्य। कैवल्य क्या मतलब होता है? ज्ञान प्राप्ति वाला, यानी जिसको ज्ञान की प्राप्ति हुआ है उसे ज्ञान कैवल्य कहा जाता है। बत्तीसवां प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ, कब, किसकी अध्यक्षता में किया गया था? कश्मीर के कुंडलवन में, प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में, वसुमित्र की अध्यक्षता में। दोस्तों यहाँ पर कनिष्क का नाम नहीं दिया है क्योंकि कनिष्क के उसके शासक थे और कनिष्क का मतलब कनिष्क शासन थे, शासक थे, वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और पहले शताब्दी ईस्वी में हुआ था, ईसा पूर्व नहीं ईस्वी में हुआ था और कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था।
अब बात करते हैं चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क। कनिष्क किस शासक, किस शासक के शासनकाल में थे? कुषाण वंश में। चौथी बौद्ध संगीति क्या थी? चौथी बौद्ध संगीति के आयोजन का उद्देश्य क्या था? तो बौद्ध धर्म को दो संप्रदायों में विभक्त होना, हीनयान तथा महायान। दोस्तों, गौतम बुद्ध जब दुनिया से चले गए, उसके कई चार साल, चार सौ साल बाद जो है इसके विभक्त होता है ये काल, और इसमें हीनयान और महायान गौतम बुद्ध के जो धर्म थे उसमें दो में परिवर्तन हो गया। एक का मानना था कि गौतम बुद्ध भगवान है और दूसरा जो संप्रदाय है वो कहता है कि वो एक इंसान थे, एक मूर्ति के रूप में पूजा करता है और एक क्या करता है उसको भगवान के रूप में पूजा करते हैं। एक बिना मूर्ति का रख के पूजा करते हैं, ऐसा ही मान लिया जाता है कि यहाँ बौद्ध गौतम बुद्ध उपस्थित हैं और एक लोग क्या करते हैं मूर्ति रखकर पूजा करते हैं। तो ढेर सारे इसमें डिफरेंसेस थे। और ये महायान और हीनयान का बदलाव कब आया, यानी विभक्त कब हुए? चौथी बौद्ध संगति में। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु किसे बनाया था? गुरु अलार कलाम को। छत्तीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? याद रखिएगा, कभी-कभी संस्कृत दे देता है, सुरभि दे देता है, पाली भाषा दे देता है, चाइनी भाषा दे देता है, तो यहाँ पर आंसर होगा पाली भाषा। सैंतीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने किसकी प्रामाणिकता को नकार दिया था? वेदों को। उनका ये मानना था जो ये वेद वेदांग है, लोग कहते हैं ईश्वरी है, लेकिन ये ईश्वरी नहीं है, इसको लिखा गया है और जिसने भी लिखा है वो अपने हाथ से लिखा है, तो अपने हाथ से लिखा है तो ये आकाशी किताब कैसे हो जाएगी, यानी आकाशी पुस्तक नहीं होगी, इसलिए उसको नकार दिया था गौतम बुद्ध ने। और उनका भी मानना था किसी भी भगवान की पूजा करने के लिए हमें मंदिर या मूर्ति की जरूरत नहीं है, उसको दिल से याद करना चाहिए। गौतम बुद्ध ने खुद को अपने भगवान होने को नकारा था कि मैं भगवान नहीं हूँ, मैं इंसान हूँ, लेकिन लोगों ने उनको भगवान बना दिया। अड़तीसवां प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने तृष्णा की घटना को क्या कहा था? निर्वाण कहा था। वैशाख पूर्णिमा किस नाम से विख्यात है? बुद्ध पूर्णिमा, यानी वैशाख पूर्णिमा का जो दिन है उसे किस नाम से जाना जाता है? बुद्ध पूर्णिमा के दिन के नाम से जाना जाता है। चालीसवां प्रश्न है, सबसे अधिक संख्या में बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण किस शैली में किया गया था? तो गंधार शैली में सबसे अधिक बुद्ध के मूर्तियों का निर्माण किया गया था। आज भी सबसे अधिक जो मूर्तियां पाई जाती है वो गंधार शैली में ही पाई जाती है। इकतालीसवां प्रश्न है, सिद्धार्थ का गोत्र क्या था? सिद्धार्थ का गोत्र गौतम था। महात्मा बुद्ध की सौतेली माता का नाम क्या था? प्रजापति गौतमी। ये सौतेली माता भी थी और मौसी भी थी। तिरालीसवां है, बुद्ध के बेटे का नाम क्या था? राहुल था। बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिया था? उनतीस वर्ष की आयु में। प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? बुद्ध के उपदेशों को दो पिटक, विनय पिटक, सूत्र पिटक में संकलित किया जाना था। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या थे? बुद्ध, धम्म और संघ थे। ये त्रिरत्न थे। जब कोई बौद्ध धर्म प्रवेश होता है तो उसको सबसे पहले बुद्ध के बारे में, उसके बाद धम्म के बारे में, फिर संघ के बारे में उल्लेख किया जाता है, बताया जाता है। 47 है, बुद्धकालीन प्रसिद्ध नगर कितने तथा कौन कौन से थे? तो वो छह नगर थे, साकेत, कौशाम्बी, वाराणसी, चंपा, राजगिरी और श्रावस्ती। ये छह प्रमुख नगर थे जो गौतम बुद्ध के शासनकाल के प्रसिद्ध नगर थे और यहाँ पर सबसे ज़्यादा बौद्ध धर्म का मतलब यहाँ पर प्रचार प्रसार किया गया था और यहाँ के लोग बौद्ध बौद्ध धर्म के अनुयायी हो गए थे।
अड़तालीसवां प्रश्न है, बौद्ध साहित्य में प्रयुक्त संथागार शब्द का तात्पर्य क्या है? राज्य संचालन के लिए गठित परिषद होता है, जो राज्य के संचालन, राज्य कैसे चलना चाहिए, क्या-क्या होने चाहिए, क्या-क्या इसके निर्माण में कौन-कौन सी प्रक्रिया होनी चाहिए, इन सब के बारे में किसने, कौन करता था, तो उसको कहा जाता था, उस मंत्री परिषद को कहा जाता था संथागार। उनचा उनचासवां प्रश्न है, पैंतीस वर्ष की आयु में छह वर्ष तक बिना भोजन किया बोध गया निरंजना यानी पुनपुन नदी के तट पर किस वृक्ष के नीचे बुद्ध ने कठिन तपस्या कर ज्ञान की प्राप्ति की थी? पीपल के वृक्ष के नीचे, और इसी के नाम पड़ गया फिर बोधि वृक्ष। पीपल को ही बोधि वृक्ष के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा कि उनतीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृह को त्याग था, त्यागा था। पैंतीस वर्ष की आयु में इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति हुई, और कहाँ पर? निरंजना नदी, जिसका वास्तविक नाम पुनपुन नदी है, और वृक्ष का कौन सा था? पीपल के वृक्ष के नीचे। पचासवां प्रश्न है, ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ को क्या कहा गया? गौतम बुद्ध तथा तथागत कहा गया, यानी गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया, तथागत के नाम से जाना गया, और एक नाम और देता है कैवल्य के नाम से भी जाना गया। इक्यावनवां और अंतिम प्रश्न है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस रात्रि को हुई थी? वैशाख पूर्णिमा की रात्रि। दोस्तों ये रहा हमारा बहुत महत्वपूर्ण इक्यावन क्वेश्चन गौतम बुद्ध से संबंधित। अब दोस्तों इसी तरीके से हम आगे लेके आते रहेंगे आपके सामने वीडियो। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।